अक्बर बीरबल की कहानी आगरा कौन सा रास्ता जाता है नमस्ते मेरे छोटे से प्यारे से दोस्तों मैं आपकी दोस्त वैन्शिक का आज आपके लिए बहुत ही प्यारी अक्बर बीरबल की कहानी लेकर आई हूँ तो चलिए सुनाती हूँ बाच्छा अक्बर को शिकार करना बहुत पसंद था एक बार की बात है बाच्छा अक्बर अपने सैनिकों के साथ शिकार पर निकले शिकार करते करते वो इतना अगे चले गए कि वो अपने दल से छूड़ गए उनके साथ बस कुछ ही सैनिक रह गए थे अब शाम होने को थी और सूरच ढलने वाला था साथ ही अकबर और उनके साथ के सैनिकों को भूख भी सताने लगी थी काफी दूर निकलाने पर बाच्छा अकबर को यह एसास हुआ कि वो रास्ता भटक गए है वहाँ आसपास कोई नजर भी नहीं आ रहा था जिससे रास्ते के बारे में पूछा जा सकता था थोड़ी दूर और चलने पर उन्हें एक तीराह नजर आया बाच्छा को यह देख कर थोड़ी खुशी हुई कि चलो इन में से कोई न कोई रास्ता राजधानी तक तो जाता ही होगा लेकिन सभी इसी उल्जन में थे कि किस रास्ते पर चला जाए तभी सैनिको की नजर सड़क किनारे खड़े एक छोटे से लड़के पर पड़ी वह लड़का बड़ी हैरानी से महराज के गोड़े और सैनिको के हत्यारों को देख रहा था सैनिको ने उस बालक को पकड़ कर महराज के सामने पेश किया बाच्छा अकबर ने लड़के से पूछा ए लड़के इन में से कौन सा रास्ता आगरा जाता है यहाँ बात सुनकर वहाँ बच्चा जोर जोर से हसने लगा यहाँ देखकर राजा को बहुत गुसा आया लेकिन उन्होंने शांत भाव से उससे उसकी हसी का कारण पूछा लड़के ने जवाब दिया यहाँ रास्ता चल नहीं सकता है यह तो आगरा कैसे जाएगा आगरा पहुचने के लिए तो आपको खुद चलना पड़ेगा महराज उस लड़के की सूज बूच को देखकर चकित रह गए उन्होंने प्रसन्न होकर उस बच्चे का नाम पूछा लड़के ने जवाब में अपना नाम महेश दास बताया महराज ने उसे इनाम में सोनी की अंगूठी दी और दरबार में आने का न्योता दिया इसके बाद बाच्चा अकबर ने लड़के से पूछा क्या तुम मुझे बता सकते हो कि किस रास्ते पर चलने से मैं आगरा पहुँच पाऊंगा लड़के ने बड़ी ही शालिंता से सही रास्ता बताया और महराज अपने सैनिकों के साथ आगरा की और चल पड़े यही लड़का बड़ा होकर बीरबल के नाम से प्रसिद्ध हुआ और बाच्चा अकबर के नवरतनों में से एक कहलाया कहानी से क्या सीख मिलती है दोस्तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि ग्यान और सूजबूच का सम्मान करना चाहिए तो दोस्तो कैसी लगी आपको आज की हमारी यह कहानी मुझे कॉमेंस करके जरूर बताईएगा मैं फिर मिलूंगी एक अनोखी कहानी के साथ और एक अनोखी सीख के साथ तब तक के लिए टेक केर बाबाई